Hi everyone, this is Ankush here with next video. और आज इस वीडियो में हम जो स्टोरी रीड करेंगे काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी होने वाली है और इस स्टोरी के अंदर बहुत ही अच्छे लेवल के और एडवांस्ड लेवल के स्ट्रक्चर्स का यूज़ हुआ है। तो मैं आपको एक एक चीज़ एक्सप्लेन करूंगा। और ये जो स्टोरी है this is Robinson Crusoe discovers a footprint. ये एक फुटप्रिंट के ऊपर एक स्टोरी है, रियल स्टोरी है रॉबिन्सन की। तो आप इसको इस तरह से इमेजिन करें, ये रॉबिन्सन जो है अपनी स्टोरी किसी को बता रहा है, ठीक है, अपनी स्टोरी किसी को सुना रहा है। तो जब आपको अपनी लाइफ के बारे में किसी को कुछ बताना और इंग्लिश के अंदर बोलना पड़े और पास्ट की बात हो तो किस तरह से आप भी स्ट्रक्चर्स का यूज़ कर सकते हैं, वो चीज़ आप यहाँ पर नोटिस करें। तो एक बार इसको पढ़ लेते हैं यहाँ पर, उसके बाद इस स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टोरी है Robinson Crusoe's ship. Robinson Crusoe की जो शिप है हैड बीन डिस्ट्रॉयड, वो तबाह हो गई थी। दिस इज पैसिव वॉइस, हमने यहाँ पे यूज़ किया हैड बीन और वर्ब की थर्ड फॉर्म। और आगे लिखा है बाय द सी। अब बाय का मतलब क्या होता है, बगल में। जो समुंदर है उसके बगल में क्या हुआ था, जब वो उसके किनारे पहुंचा ही था, बाय मतलब किनारा या बगल में, तो उसकी जो शिप थी वो डिस्ट्रॉय हो गई, तबाह हो गई थी। आगे लिखा है ही हैड बीन अलोन, वो अकेला था। अब यहाँ पे वॉज का यूज़ क्यों नहीं हुआ, क्योंकि एक बार की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे हम टाइम पीरियड दिखा रहे हैं। तो ये स्ट्रक्चर मैंने आपको कराया है टाइम, टाइम इन टेंस। इस एक वीडियो के अंदर मैंने पूरा एक्सप्लेन कर रखा है कैसे वॉज का हैड बीन बनता है। तो he had been alone for many years, वो बहुत सालों से अकेला था। तो ये यहाँ पे फोर आ रहा है टाइम, इसलिए यहाँ पे had been. And longed for company, तो लॉन्ग फॉर एक फिक्स्ड प्रपोजिशन है जिसका मतलब होता है कामना करना, इच्छा करना। तो लॉन्ग फॉर, जैसे you are longing for improvement in English, आप इंग्लिश में इम्प्रूवमेंट की कामना कर रहे हैं। इसी तरह से लॉन्ग फॉर, फार्मर्स क्या करते हैं, रेन की कामना करते हैं, तो लॉन्ग फॉर करते हैं। उसी तरह से लॉन्ग फॉर कंपनी, तो वो इच्छा कर रहा था कि उसको भी कोई ना कोई कंपनी मिले, साथी मिले। वन डे, एक दिन, ही डिस्कवर्स, उसको वो खोजता है अ फुटप्रिंट, मतलब उसको फुटप्रिंट मिलते हैं, पैरों के निशान मिलते हैं ऑन द सैंड, रेत पर। सैंड का मतलब होता है रेत। लेट्स फाइंड आउट, चलो फाइंड करते हैं व्हाट ही डिड देन, तो उसने क्या किया। तो ये है स्टोरी, ठीक है। अब आपको समझ में आ गई होगी, रॉबिन्सन जो है उसकी शिप जो है वो डिस्ट्रॉय हो गई थी समुद्र के किनारे पर, और वो अकेला था बहुत सालों से और कामना कर रहा था कि कोई उसको कंपनी दे। तो उसको एक फुटप्रिंट मिलता है सैंड के ऊपर, रेत के ऊपर। तो अब पढ़िए स्टोरी को। अब आप ये इमेजिन करें यहाँ पर कि वो रॉबिन्सन अपनी स्टोरी सुना रहा है, तो वो किस तरह से बोल रहा है वो चीज़ समझे। वन डे, एक दिन, व्हेन आई वॉज गोइंग, जब मैं जा रहा था, टूवर्ड्स माई बोट, बोट की तरफ। ये बात कर रहा है जब वो उस आइलैंड पर है और वहाँ से वो अपनी बोट की तरफ जा रहा था। तो कह रहा है आई वॉज सरप्राइज्ड, मैं आश्चर्यचकित था, टू सी देखकर, द फुटप्रिंट पैरों के निशान, ऑफ अ मैन एक आदमी के, ऑन द सैंड, सैंड पर मतलब रेत पर। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा का पूरा सेंटेंस जो है दिस इज पास्ट कॉम्बिनेशन, ये मैं आपको करा चुका हूँ। तो when I was going towards my boat, जब मैं अपनी बोट की तरफ जा रहा था, आई वॉज सरप्राइज्ड, मैं आश्चर्यचकित था, टू सी देखकर, फुटप्रिंट पैरों के निशान, ऑफ अ मैन एक आदमी के, रेत पर। आगे लिखा है आई स्टूड अमेज्ड, मतलब मैं, अ, खड़ा हो गया आश्चर्यचकित होकर। तो मैं आश्चर्यचकित होकर खड़ा रहा। अमेज का भी मतलब वही होता है आश्चर्यचकित होना, सरप्राइज का मतलब भी होता है आश्चर्यचकित होना। तो कह रहा है आई स्टूड, मैं खड़ा रहा, अमेज्ड मतलब आश्चर्यचकित खड़ा रहा। आई लिसन्ड, मैंने सुना। आई लुक्ड अराउंड मी, मैंने अपने चारों ओर देखा। I could neither hear nor see anything, ना तो मुझे कुछ सुना ना मुझे कुछ दिखा। अब यहाँ पे देखिए ये जो है कुड का यूज़ हुआ। जब हम अपनी पास्ट एबिलिटी की बात करते हैं तो कुड का यूज़ करते हैं। तो ये नाइदर नोर का यूज़ है, कुछ लोग इसको नीदर नोर भी बोलते हैं। तो मैं इसको नाइदर नोर पढ़ता हूँ तो नाइदर नोर ही सही इसकी प्रोनाउंसिएशन है। तो neither nor, I could neither hear nor see anything, मतलब ना तो मैं कुछ देख सका ना सुन सका। तो सका सकी सके में यूज़ करते हैं कुड। आगे लिखा है आई वेंट अप हायर, मैं ऊपर गया। पास्ट इंडेफिनिट का use, I went up higher, मैं और ऊपर गया। हाई क्यों नहीं लिखा, हायर लिखा है, मतलब जिस लेवल पे वो था उससे ऊपर गया, तो comparative degree. I went up higher, मैं ऊपर गया, टू लुक डाउन, नीचे देखने के लिए। I went up the shore, तो कह रहा है मैं जो शोर था, शोर क्या होता है, किनारा, जो समुद्र का किनारा होता है उसको बोलते हैं शोर। तो I went up the shore, मैं जो, अ, समुद्र का किनारा है उसके साथ साथ ऊपर की तरफ गया, एंड डाउन द शोर, और नीचे की तरफ भी। अब आप ये मान लो कि ये समुद्र का किनारा है और यहाँ पर है रॉबिन्सन, तो ये इधर को गया पहले, ठीक है, अप गया फिर डाउन गया, राइट, मतलब उसके किनारे किनारे हर जगह गया। तो यही वो यहाँ पे कह रहा है। तो I went up the shore and down the shore, मैं, अ, सम-, इस शोर के किनारे किनारे ऊपर नीचे गया, but it was no good, मतलब उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। क्यों नहीं फ़ायदा हुआ? I could find no other footprint, मुझे कोई भी दूसरा फुटप्रिंट नहीं मिला, बट दैट वन, उस एक के अलावा। अब फुटप्रिंट की यहाँ पर स्टोरी की बात हो रही है, तो ये आप अगर देख पा रहे हो तो यहाँ पे फुटप्रिंट है, ये फुट, ठीक है, तो इसी की यहाँ पे बात हो रही है। तो अभी पढ़ते हैं, आगे देखते हैं।
तो इन्होंने क्या बोला, I could find no other footprint, मुझे कोई और पैरों के निशान नहीं मिले, बट दैट वन, उसके अलावा। अब यहाँ पे जो बट का यूज़ हुआ है ये प्रेपोजिशन है, ये लेकिन नहीं है, दिस इज़ प्रेपोजिशन। इसका मतलब होता है एक्सेप्ट, मतलब के अलावा, एक्सेप्ट दैट वन, उसके अलावा। इस पर भी मैंने पूरा स्ट्रक्चर, पूरा वीडियो आपको दे रखा है। I went to it again, मैं उसके पास दोबारा से आया। किसके पास? फुटप्रिंट के पास। पहले उसने फुटप्रिंट देखा, फिर उसको लगा शायद कोई है तो वो ऊपर गया, नीचे देखा कुछ नहीं मिला, फिर वो शोर के अप एंड डाउन गया, उसने देखा कुछ नहीं मिला। उसके बाद आई वेंट टू इट, अब मैं उसके पास आया, इट मतलब फुटप्रिंट के पास दोबारा से। टू सी, देखने, if there were any more footprints, कि क्या और भी, अ, फुटप्रिंट्स हैं वहाँ पर। अब ये देखिए कि ये वाला सेंटेंस पास्ट में है, तो आप यहाँ पे जब प्रेजेंट की बात होगी तो यहाँ पे आर लगाएंगे, लेकिन यहाँ पे पास्ट की बात है, आर का हो गया वर। तो कह रहा मैं ये देखने के लिए वहाँ पे दोबारा से गया कि क्या वहाँ पर और भी फुटप्रिंट थे, एंड टू टेल, और बताने के लिए, if it had been my imagination, और ये बताने के लिए यानी कि खुद को बताने के लिए कि कहीं ये मेरी इमेजिनेशन तो नहीं थी। अब यहाँ पे हैड बीन क्यों यूज़ हुआ? क्योंकि जब उसने, अ, सोचा होगा, जबकि वो बात कर रहा है तो उस टाइम वॉज लगाया होगा उसने, और जब वॉज की बात है तो किसी और को आप आकर बता रहे हैं तो वॉज हमारा किस में बदलता है, हैड बीन के अंदर। तो ये चीज़ नरेशन में मैं आपको बता चुका हूँ डिटेल में। आगे लिखा है but I was not mistaken, लेकिन मैं गलत नहीं था, फॉर क्योंकि there was exactly the print of a foot, मतलब एग्जैक्टली पैर का निशान था, इसलिए कह रहा है मैं गलत नहीं था, अ, क्योंकि फॉर का मतलब है यहाँ पे क्योंकि, फॉर का मतलब के लिए भी होता है, वो प्रेपोजिशन है, बट यहाँ पर है ये कनेक्टर। इस पर भी मैं सारी वीडियोस आपको दे चुका हूँ कि कब आपको क्योंकि के लिए फॉर लगाना है, कब बिकॉज लगाना है, कब एज लगाना है, वो सारा कुछ बता चुका हूँ अपने कोर्स में। और आपको भी बता देता हूँ, अगर आप भी step by step English improve करना चाहते हैं विद प्लस 550 वीडियोस, और भी वीडियोस आ रही हैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप, तो आप मेरे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे ऐप को डाउनलोड कर लो, ऐप का नाम है बिकम English Champion, आप नीचे देख सकते हैं। तो इसको डाउनलोड करके आप मेरे 1 ईयर कोर्स को ज्वाइन जरूर कर लें। तो वहाँ से आप पहले इंग्लिश को इम्प्रूव करें, फिर इन स्टोरीज़ को इम्प्रूव करें, क्योंकि जब तक इंग्लिश नहीं आएगी स्टोरी का वो बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। तो चलिए आगे पढ़ते हैं। तो आगे लिखा है but I was not mistaken, मैं गलत नहीं था क्योंकि वहाँ पे एग्जैक्टली फुट का प्रिंट था। अब उसके बारे में थोड़ा इलेबोरेट कर रहा है। टोज़, टोज़ मतलब क्या होता है, जो आपके पंजे होते हैं। हील मतलब एडी, back part of your foot, every part of a foot मतलब पैर का हर पार्ट वहाँ पे छपा हुआ था। आई कुड नॉट इमेजिन, मैं कल्पना नहीं कर सका, हाउ कैसे, इट केम देयर, वो वहाँ आ गया। मैं कल्पना नहीं कर सका कि वो वहाँ कैसे आ गया, मतलब फुटप्रिंट। आगे लिखा है I stayed a long time, मैं, अ, ठहरा लंबे समय, थिंकिंग सोचते हुए। कह रहा है कि मैं वहाँ पे काफ़ी देर तक सोचता रहा, but became more and more confused, और उतना ही ज़्यादा और ज़्यादा कंफ्यूज होता रहा। कह रहा है कि मैं जितना ज़्यादा सोचता रहा वहाँ पे खड़ा हो गया कि ये आया कहाँ से, आया कहाँ से, उतना ज़्यादा मैं कंफ्यूज होता रहा। तो ये उसकी बोट है। तो उसकी शिप जो थी, क्योंकि समुद्र में शिप चलती है, बहुत बड़ी होती है, वो टूट गई थी उसकी, तो उससे उसने बोट बना ली। तो बोट छोटी, अ, नाव होती है। तो अब क्या हुआ, एट लास्ट आखिरकार, I return, जब वो कंफ्यूज हो रहा था वहाँ खड़े खड़े कि ये कहाँ, कहाँ से आ गया प्रिंट, फुटप्रिंट, तो एट लास्ट आखिर में I return home, मैं घर वापस आ गया, वेरी फ्राइटन्ड, बहुत डरा हुआ, लुकिंग बिहाइंड मी, अपने पीछे देखते हुए, आफ्टर एवरी टू और थ्री स्टेप्स, मतलब हर दूसरे तीसरे स्टेप्स के बाद, मिस्टेकिंग, अ, समझते हुए, मतलब यहाँ पे mistaking, uh, mistake someone to be something, इसका मतलब होता है किसी को कुछ गलत समझना। तो मिस्टेकिंग एवरी बुश, हर झाड़ी को, बुश मतलब होता है झाड़ी, तो mistaking every bush and tree to be a man, अ, मतलब हर झाड़ी और पेड़ को आदमी समझते हुए। तो पूरा मतलब क्या हुआ, आखिरकार मैं घर, अ, वापस आ गया बहुत डरा हुआ, पीछे देखते हुए हर दूसरे तीसरे स्टेप के बाद, और झाड़ी और पेड़ को आदमी समझते हुए, ठीक है। तो मिस्टेकिंग मतलब होता है किसी को गलत समझते हुए। तो आगे लिखा है when I came to my cave, जब मैं अपनी गुफा में, अ, आया, आई रैन इनसाइड इट, मैं उसके अंदर चला गया, एज if मानो कि I was being chased, कि मेरा पीछा किया जा रहा था। तो ये देखिए पैसिव वॉइस का ट्रांसलेशन है, एज if मतलब मानो कि, इस पर भी मैंने आपको पूरा वीडियो दे रखा है कि कैसे एज if के बाद आई वर, I had और I would और जितनी भी मतलब उसमें है चार पांच जितने भी चीज़ें वो सारा डिटेल में बता रखा है। तो रियल इमेजिनेशन और, और अनरियल इमेजिनेशन दोनों एक्सप्लेन कर रखी हैं अपने कोर्स में। तो when I came to my cave, जब मैं अपनी गुफा में वापस आया, आई रैन इनसाइड इट, मैं उसके अंदर भागते हुए चला गया, मानो कि कोई मेरा पीछा कर रहा है इसलिए मैं भागते हुए चला गया। अब यहाँ पे केव के बारे में लिख रहे हैं, which I called my castle, जिसको मैं अपना किला बोलता था, कैसल मतलब होता है किला। आगे क्या हुआ अब, और ये वाला जो स्ट्रक्चर है, ये सेंटेंस जो है, this is again past continuous, sorry past combination. आगे लिखा है I don't remember, मुझे याद नहीं है, वेदर कि आई यूज्ड द लैडर, क्या मैंने सीढ़ियों का इस्तेमाल किया। अब उसकी जो केव थी, मतलब जिसको वो कैसल बोलता था, तो हो सकता है ऊपर से उसका रास्ता हो कि ऊपर चढ़कर उस पत्थर पे फिर वो लैडर से चढ़ता था और उसके अंदर घुस जाता था, या फिर पत्थर के बीच से रास्ता था। तो वो कह रहा है I don't remember, मुझे याद नहीं है, वेदर की आई यूज्ड, मैंने यूज़ किया द लैडर, सीढ़ियाँ यूज़ की, और या चला गया, वेंट इन अंदर चला गया, बाय द होल, होल में से मतलब छेद में से, in the, in the rock मतलब पत्थर में। तो कह रहा मुझे याद नहीं है कि मैंने, अ, लैडर यूज़ करी, सीढ़ियाँ यूज़ करी अंदर जाने के लिए, या फिर मैं पत्थर में से जो होल था उसके अंदर से गुजर गया। अब रॉक, ठीक है, अब रॉक के बारे में बता रहे हैं, which I called the rock, the door, जिसको मैं दरवाज़ा बोलता था। तो रॉक पत्थर, पत्थर के अंदर उसने होल कर रखा था जिसको वो क्या बोलता था, दरवाज़ा। आगे लिखा है आई रैन फॉर कवर, मैं अपने आप को छुपाने के लिए भागा। अब रन फॉर होता है भागना, रन फॉर लाइफ जान बचाने के लिए भागना, रन फॉर कवर अपने आप को छुपाने के लिए भागना। तो कह रहा है आई रैन फॉर कवर, मैं छुपाने के लिए भागा, और फास्टर तेज, किससे तेज, देन एनी एनिमल, किसी भी एनिमल से कुड रन, मतलब जितना एनिमल, कोई भी एनिमल है जितना तेज़ दौड़ सकता था ना उससे भी तेज़ मैं दौड़ा अपने आप को छुपाने के लिए। तो इसके बाद I did not sleep that night, उस रात मैं सो नहीं पाया, ठीक है, मैं मतलब मैं सोया नहीं। I did not sleep that night, मैं उस रात नहीं सोया। The more I thought about what I had seen, कह रहा है जितना ज़्यादा मैंने सोचा उस बारे में जो मैंने देखा था। द मोर आई थॉट, ठीक है, जितना ज़्यादा मैंने सोचा about what I had seen, जो मैंने देखा था, द मोर अफ्रेड, उतना ही ज़्यादा मैं अफ्रेड आई बिकेम हो गया। तो सिंपल सा मतलब है कि जितना ज़्यादा मैंने सोचा उस बारे में जो मैंने देखा था उतना ही ज़्यादा मैं भयभीत हो गया। अब ये जो कॉम्बिनेशन है वो है द मोर, द मोर का कॉम्बिनेशन। यहाँ पर भी मैंने करा रखा है the more, the more, the sooner, the later, the higher, the cooler, the higher, the lesser. तो ये सारा कॉम्बिनेशंस होते हैं, वो सारे मैंने आपको करा रखे हैं, तो वही यहाँ पर यूज़ हुआ है। यानी कि इन शॉर्ट जितनी भी चीज़ कराई है उनसे बाहर कुछ है ही नहीं। तो जो भी मेरे कोर्स से पढ़ लेगा उसको ये सारी चीज़ें पढ़ने में कोई इशू आएगा ही नहीं। तो अब तो मैं आपको प्रैक्टिकल एप्लीकेशन भी दिखा रहा हूँ जो मैंने आपको सिखाया उस चीज़ का, ताकि आपको और कॉन्फिडेंस आए कि आपने जो सीखा है वो बिल्कुल सही सीखा है। तो क्या हुआ कि मैं उस रात सो, अ, मैंने, मैं सोया नहीं, और जितना ज़्यादा मैं उसके बारे में सोचता रहा उतना ज़्यादा मैं भयभीत होता रहा। अब यहाँ पे हैड क्यों यूज़ हुआ है, बिकॉज जब आप दो पास्ट घटनाओं की बात करते हैं तो इस, ये जो अभी रीसेंट पास्ट होती है इसमें हम पास्ट इंडेफिनिट लगाते हैं। अगर इसके साथ हम लॉन्ग पास्ट भी जोड़ते हैं तो हम हैड लगाते हैं। तो कह रहे हैं आई थॉट, मैंने सोचा, किस बारे में सोचा था, जो मैंने देखा था। तो सोचा बाद में, देखा पहले, इसीलिए जो काम पहले हुआ था उसके साथ हैड लगता है। तो आगे लिखा है आई थॉट, मैं, मुझे आई थॉट, मैंने सोचा, it could be one of the savages, मैंने सोचा या फिर मुझे लगा, क्योंकि थिंक का मतलब लगना भी होता है, तो मुझे लगा कि It could be one of the savages, जो जंगली लोग होते हैं ना उनमें से वो कोई एक हो सकता था। अब यहाँ पे पास्ट यूज़ हुआ है तो यहाँ पे कुड का क्या होगा, कैन का क्या होगा, कुड। तो मुझे लगा कि वो जो खूनखार थे, सैवेजेस कौन होते हैं, खूनखार जंगली लोग, वाइल्ड पीपल जो मांस वगैरह खाते हैं, जंगल में रहते हैं, सेवेज बोलते हैं उनको। तो मुझे लगा कि जो खूंखार लोग हैं उनमें से कोई एक था, ऑफ द मेन लैंड, जो मेन लैंड पे खूंखार लोग रहते थे उनमें से कोई एक था, हु हैड वांडर्ड आउट, जो घूमते फिरते आ गया था टू द सी, सी में, सी के, सी मतलब समुद्र में, इन अ बोट, एक किश्ती में। तो इस पूरे का मतलब क्या हुआ, मुझे लगा कि मेन लैंड के जो खूनखार जंगली लोग हैं उनमें से कोई एक वहाँ पे आ, हो सक हो सकता था जो घूमते फिरते समुद्र में आ गया था अपनी बोट में। तो वॉन्डर मतलब होता है घूमना फिरना, और वॉन्डर आउट मतलब घूमते फिरते कहीं बाहर आ जाना। तो इसके बाद अब क्या हुआ, लकीली किस्मत से I was not on shore, मैं किनारे पर नहीं था, एट दैट टाइम उस समय, बट लेकिन व्हाट इफ़ तो क्या, he had seen my boat, कहता आ, तो क्या अगर वो मेरी बोट देख लेता। ठीक है, व्हाट इफ़ का भी स्ट्रक्चर मैंने आपको करा रखा है। व्हाट इफ़ ही केम, अगर वो आ गया तो, व्हाट इफ़ आई फेल्ड, अगर मैं फेल हो गया तो, इस टाइप के सेंटेंसेस थे। तो what if he had seen my boat, कह रहे हैं तो क्या अगर उस वो मेरी बोट देख लेता। If he had seen the boat, अगर उसने किश्ती देख ली होती, अब ये कंडीशनल सेंटेंस आ गया यहाँ पे, if he had seen the boat, अगर उसने बोट देख ली होती, ही वुड हैव रियलाइज्ड, उसको एहसास हो गया होता, दैट की समवन लिव्ड, कोई रहता रहता है ऑन द आइलैंड, इस आइलैंड पर। आइलैंड मतलब होता है टापू, तो कोई रहता है टापू पर, एंड वुड सून रिटर्न, और जल्दी से वापस आ जाता, विद अदर्स, दूसरों के साथ, टू किल, मारने, एंड ईट मी, मुझे खाने। तो पूरा का मतलब समझ में आया होगा, इसमें बहुत अच्छा स्ट्रक्चर यूज़ हुआ है व्हाट इफ़ का। तो व्हाट इफ़ लॉन्ग के लिए हम हैड प्लस थर्ड फॉर्म लगाते हैं, रिसेंट के लिए सेकंड फॉर्म लगाते हैं। तो what if he had seen my boat, क्या होता अगर वो मेरी बोट देख लेता। अगर उसने मेरी बोट देख ली होती, ही वुड हैव रियलाइज्ड, उसको एहसास हो गया होता कि आ, कोई यहाँ पर इस आइलैंड पर रहता है, एंड वुड सून रिटर्न, और जल्द वापस आ जाता दूसरों के साथ मुझे मारने और खाने के लिए। इसके बाद एंड सो, और इसीलिए, ठीक है, सो मतलब इसीलिए, एंड सो मतलब और इसीलिए, आई ले फियरफुल, मैं, अ, डर के मारे पड़ा रहा। लाई का मतलब होता है लेटना, L I E, second form ले, लाई, लाई ले लेन, तो आई ले फियरफुल, मैं मतलब डर के मारे पड़ा रहा, फॉर मैनी डेज, बहुत दिनों तक, एंड प्रेड फॉर प्रोटेक्शन, और रक्षा की प्रार्थना करता रहा। इन डूइंग सो, ऐसा करते करते या ऐसा करने में, इसके दोनों मतलब निकलते हैं। इन डूइंग सो ऐसा करने में, या इन डूइंग सो ऐसा करते करते, आई वॉज मच कंफर्टेड, मैं काफ़ी कंफर्टेड हो गया, मतलब वो अपने पड़ा रहा वहाँ पे फियरफुल होके अपने अंदर वहाँ पे, आ, कैसल में, अपनी केव में, और ऐसा करते करते फिर उसको थोड़े दिन बाद लगने लगा कि हाँ अब ठीक है, कंफर्टेबल है। तो इन डूइंग सो, ऐसा करते करते, ऐसा करने में, I was much comfort, comforted, मैं काफ़ी कंफर्टेड था। And began going out to investigate, और बाहर जाना शुरू कर दिया इन्वेस्टिगेट करने के लिए, ठीक है, निरीक्षण करने के लिए, जांच पड़ताल करने के लिए। बट इवन नाउ, लेकिन अब भी, एज आई वेंट फॉरवर्ड, जैसे ही मैं बाहर गया, मतलब, अ, आगे बढ़ा, I looked behind me frequently, मैंने, अ, मतलब एकदम से पीछे की तरफ देखा, बिकॉज क्योंकि I was still very frightened, मैं अभी भी बहुत ही भयभीत था। तो यहाँ पे क्या हुआ, बट इवन नाउ, लेकिन अभी भी, एज आई वेंट फॉरवर्ड, जैसे ही मैं आगे बढ़ा। अब यहाँ पे एज का मतलब है जैसे ही। एज के आपको मैंने आठ यूजेस बता रखे हैं, आ, वीडियो नंबर मुझे याद नहीं है, वन नाइन्टी नाइन या टू हंड्रेड वीडियो नंबर है, जिसमें मैंने आपको, आ, एज के एट यूजेस बताए हैं। तो एक यहाँ पे अभी इसका मीनिंग निकल रहा है जैसे, ठीक है। बट इवन नाउ, लेकिन अब भी जैसे ही मैं आगे बढ़ा, आ, आई लुक्ड बिहाइंड, मैंने पीछे देखा, आई लुक्ड बिहाइंड मी, अपने पीछे देखा, फ्रिक्वेंटली मतलब बार बार, फ्रिक्वेंटली का मतलब होता है time and again, again and again, over and over, यानी कि फ्रिक्वेंटली। क्योंकि I was still very frightened, क्योंकि मैं अभी भी बहुत भयभीत था। भयभीत मतलब वेरी स्केयर्ड, वेरी फ्राइटेंड। तो आगे लिखा है हाउएवर, फिर भी, as I went about for two और थ्री डेज, कह रहे हैं कि जैसे, अ, अभी इसका मीनिंग निकालते हैं, as I went about for two और three days and saw nothing, कह रहे हैं कि जैसे क्योंकि मैंने दो तीन दिन मतलब वहाँ पे मैं घुमा फिरा, वेंट अबाउट वहाँ पे, तो एंड सो नथिंग, और कुछ नहीं देखा। I became a little bolder, तो मुझमें थोड़ा सा साहस आ गया, मैं थोड़ा सा बोल्डर हो गया। बोल्ड मतलब साहसी और बोल्डर मतलब पहले से आप कंपैरिजन कर रहे हैं, बोल्ड बोल्डर बोल्डेस्ट। तो I became a little bolder, मुझमें थोड़ा साहस आ गया, ठीक है। तो कह रहे हैं जैसे, अ, जैसे मैंने वेंट अबाउट, अब गो अबाउट का मतलब क्या होता है, गो अबाउट का मतलब होता है कि आप वहाँ पे अच्छे से मतलब देख रहे हैं हर चीज़ को, आपको पता है कि कैसे कैसे क्या क्या करना है। जैसे, अ, how do you have to go about your speaking journey, इसका मतलब आपको अपनी स्पीकिंग जर्नी के लिए क्या क्या करना है, कैसे आपको, अ, नेक्स्ट नेक्स्ट करके स्टेप्स लेने हैं। तो उसी तरह से हाउ एवर, फिर भी as I went about for two और थ्री डेज, जैसे मैं दो तीन दिन मतलब मुझे हो गए घूमते फिरते और कुछ नहीं देखा, तो मैं थोड़ा सा और साहसी हो गया। I decided to go down to the shore, मैंने डिसाइड किया नीचे शोर पे जाने का। अब ये गो डाउन लिख रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं ऊपर वाली जगह पे उसका कैसल था, केव थी। तो मैंने डिसाइड किया नीचे जाने का शोर पर अगेन दोबारा से, एंड एग्जामिन और जांचने द फुटप्रिंट वंस मोर, जो फुटप्रिंट थे उनको दोबारा से जांचने के लिए। I decided to measure it, मैंने डिसाइड किया उसको मापने का with my own foot mark, मेरे पैर के निशान से, कि भाई ये जो फुटप्रिंट है मैं अपने पैर के निशान से उसको मापूँगा, मेजर करूँगा। As I came closer to the footprint, जैसे जैसे या जैसे ही मैं फुटप्रिंट के निकट आया, आई रियलाइज्ड, मुझे एहसास हुआ दैट कि it could not be my footprint, ये मेरे फुटप्रिंट नहीं हो सकते हैं, सकते हैं लेकिन ये पास्ट है इसलिए कैन का कुड। तो मुझे एहसास, कह रहा जैसे जैसे मैं पास आया फुटप्रिंट के, मुझे एहसास हुआ कि ये मेरे फुटप्रिंट नहीं हो सकते हैं, बिकॉज क्योंकि I had not come to this part of the beach, कह रहा है क्योंकि मैं बीच के इस पार्ट पे आया ही नहीं था, सिंस अ लॉन्ग टाइम, एक लंबे समय से। तो पूरे का मतलब क्या हुआ यहाँ तक कि जैसे ही मैं क्लोज़र गया उस फुटप्रिंट के, मुझे एहसास हुआ कि ये मेरे फुटप्रिंट नहीं हो सकते हैं क्योंकि मैं बीच के इस पार्ट पे गया ही नहीं था बहुत लंबे समय से। सेकेंडली, और दूसरी बात, as I placed my foot alongside, कह रहे हैं जैसे ही मैंने रखा, प्लेस मतलब रखना, आई प्लेस्ड माई फुट, मैंने अपना पैर रखा अलॉन्ग साइड दैट फुट, फुटप्रिंट, उस फुटप्रिंट के, अ, साथ में। इट सीम्ड, ऐसा लगा, इट सीम्ड लार्जर मतलब वो, अ, बड़ा लगा देन माई ओन, मेरे वाले से, ठीक है। इट मतलब जो, अ, निशान था ये वाला, और मैंने भी अपना पैर रखा, वो कह रहा है, तो कह रहा है कि जो ये निशान था वो उससे बड़ा लगा। तो सेकेंडली जैसे ही मैंने अपना फुट रखा उस फुटप्रिंट के अलॉन्ग साइड, तो वो लगा लार्जर देन माई ओन, मेरे वाले से। माई फियर रिटर्न्ड, मेरा डर वापस आ गया। आई वेंट होम अगेन, मैं फिर से घर चला गया। बिलीविंग दैट, ऐसा विश्वास करते हुए, कि बिलीविंग मतलब विश्वास करते हुए, दैट की देयर वॉज समवन देयर, कि वहाँ पे कोई था। अब उस टाइम तो बोला होगा देयर इज़ समवन, और अब किसी को कहानी सुना रहा है तो क्या बोलेगा, there was someone. The island was inhabited, जो आइलैंड था वो इनहैबिटेड था। इनहैबिटेड का मतलब क्या होता है, एक ऐसी चीज, जगह जहाँ पे कोई ना कोई रहता हो, ठीक है, जो ड्वेल करता हो, निवास करता हो, तो उसको बोलते हैं इनहैबिटेड। तो उसको क्या लगा, द आइलैंड वॉज इनहैबिटेड, कि उस आइलैंड पे कोई ना कोई था। तो ये थी हमारी आज की story, and this story is adapted from Daniel Defoe's Robinson's Crusoe. तो इनका जो भी इनकी स्टोरी ली गई है यहाँ पर। तो अब यहाँ पे आप देख लीजिए, सैवेज का मतलब क्या होता है, wild people in primitive state, मतलब इन शॉर्ट जो जंगली पीपल होते हैं ना उनको बोलते हैं, जो मांस वगैरह खाते हैं। और मेन लैंड ये तो आसान है। वॉन्डर, वॉन्डर्ड इसका मतलब go from place to place without a definite route, ठीक है, मतलब कोई निश्चित रूप वो नहीं होता रूट कि आपको पहले यहाँ जाना फिर यहाँ, यहाँ पर, मतलब कहीं भी घूम घूमते फिरते कोई प्लान नहीं होता। बोल्डर तो अभी बता दिया, मोर कॉन्फिडेंट साहसी। इनहैबिटेड मतलब ऑक्यूपाइड, जो चीज़ जिसको ऑक्यूपाई कर रखा हो, ड्वेल्ड इन जहाँ पर कोई रहता हो। तो लास्ट लाइन यही थी, द आइलैंड वॉज इनहैबिटेड, मतलब ऑक्यूपाइड था, उसको लगा कोई तो है यहाँ पर। अब मैंने आपको ये वर्ड भी बता दिया, अब आप इनको याद कर लें। ये कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं बच्चों की बुक्स में। आप सिर्फ, मैं आपको सिर्फ इसीलिए ये चीज़ें पढ़ा रहा हूँ ताकि आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो, क्योंकि इंग्लिश इंप्रूव होगी तो ये पढ़ना कोई बड़ी चीज़ नहीं होती है। तो इसको छोड़ देते हैं, इसमें दो चार चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ जो चीज़ है सीखने की। ये वाली चीज़ देखिए, लेट्स टॉक। पहली चीज़, how would you feel if you saw unknown footprints outside your front door. अब ये कल्पना है, imagination. If you were alone, ठीक है, अगर तुम अकेले होते एट होम घर पर, एंड सडनली और अचानक से someone knocked at your door, और कोई तुम्हारा दरवाज़ा खटखटाता, व्हाट वुड यू डू, तुम क्या करते। ऐसे ही कह रहे हैं हाउ वुड यू फील, तुम्हें कैसा फील होता अगर तुम देखते किसी अननोन फुटप्रिंट्स को अपने फ्रंट डोर के बाहर। तो आपसे कल्पना करने के लिए कहा जा रहा है। तो ये कंडीशनल सेंटेंसेस हैं, ठीक है। तो सिंपल है, ये चीज़ मैं करा चुका हूँ, कंडीशनल वन, टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री और ज़ीरो कंडीशनल सेंटेंसेस। तो इससे ज़्यादा मैं आप डीप में नहीं जाऊंगा। मेरा काम जो था वो आपको था कि आपको स्टोरी रीड करके दिखाई जाए। और गाइज़ अगर स्टोरी पसंद आई हो तो आप इससे लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। तो मैंने आपको एक एक चीज़ तोड़ के बताई है और आपको पता चल रहा होगा कि कैसे कैसे स्ट्रक्चर्स का यूज़ हुआ है। याद रखिएगा, जब तक आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं होगी आप इन्हें ब्रेक करके सही से नहीं पढ़ पाएंगे। तो अगर इंग्लिश अच्छी होगी तो पढ़ पाएंगे। तो एक एक चीज़ जो भी यहाँ पर यूज़ हुई है, स्ट्रक्चर्स काफ़ी अच्छे स्ट्रक्चर्स यूज़ हुए हैं, हर चीज़ मैंने आपको डिटेल में बता रखी है अपने वन ईयर कोर्स में। जो भी इंटरेस्टेड हैं या जो भी सीरियस है इंग्लिश को लेकर, वो मेरा वन ईयर कोर्स ज़रूर और ज़रूर ज्वाइन करें। ऐप का नाम है बिकम English Champion, Download कर लीजिए प्ले स्टोर से और उसे ज्वाइन ज़रूर करें। तो मिलते हैं अब अगली वीडियो में, और ऐप को किस तरह से डाउनलोड करना है, किस तरह से कोर्स को ज्वाइन करना है, उसकी भी वीडियो मैंने आप, आपके लिए बना दी है, तो आप उस वीडियो को वॉच कर लें, मैं नीचे लिंक दे दूंगा, तो उसको वॉच करें और ऐप को डाउनलोड करके ज्वाइन करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, कमेंट करके भी ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी। तो thank you for watching this video.